C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है। कक्षा-6 की गणित की पाठ्यपुस्तक का ध्वनि पाठ। अध्याय-8, Dashamlav, पृष्ठ 177, 8.1 भूमिका। सविता और शमा स्टेशनरी का कुछ सामान खरीदने बाजार जा रही थीं। सविता ने कहा, मेरे पास पाँच रुपए पिछहत्तर पैसे हैं। शमा ने कहा, मेरे पास सात रुपए पचास पैसे हैं। वे दोनों रुपयों और पैसों को Dashamlav रूप में लिखना जानती थीं, इसलिए सविता ने कहा, मेरे पास पाँच Dashamlav सात पाँच रुपए हैं और शमा ने कहा, मेरे पास सात Dashamlav पाँच शून्य रुपए हैं। क्या उन दोनों ने सही लिखा था? हम जानते हैं कि बिंदु एक Dashamlav को दर्शाता है। इस अध्याय में हम Dashamlav के विषय में और अधिक सीखेंगे। 8.2 Dashansh. रवि तथा राजू ने अपनी-अपनी पेंसिलों की Lambai मापी। रवि की पेंसिल सात सेंटीमीटर पाँच मिलीमीटर लंबी थी और राजू की आठ सेंटीमीटर तीन मिलीमीटर लंबी थी। क्या आप इन लंबाइयों को सेंटीमीटर के साथ Dashamlav रूप में लिख सकते हो? हम जानते हैं कि दस मिलीमीटर बराबर एक सेंटीमीटर, अतः एक मिलीमीटर बराबर एक बटा दस सेंटीमीटर। अब रवि के पेंसिल की Lambai बराबर सात सेंटीमीटर पाँच मिलीमीटर बराबर सात पाँच बटा दस सेंटीमीटर। पृष्ठ एक सौ अठहत्तर, अर्थात सात सेंटीमीटर और एक सेंटीमीटर का पाँच Dashansh भाग। राजू के पेंसिल की Lambai बराबर आठ सेंटीमीटर तीन मिलीमीटर बराबर आठ तीन बटा दस सेंटीमीटर, अर्थात आठ सेंटीमीटर और एक सेंटीमीटर का तीन Dashansh भाग। आइए पिछले सीखे हुए को पुनः याद करें। यदि हम इकाइयों को खंडों द्वारा दर्शाएँ तो एक इकाई एक खंड, दो इकाई दो खंड और इसी नियमानुसार आगे भी। एक खंड को यदि दस बराबर भागों में बांटें तो प्रत्येक भाग एक इकाई का एक बटा दस यानी एक Dashansh है। दो भाग दो Dashansh भाग को दर्शाते हैं और पांच भाग पांच Dashansh भाग को। आगे और इसी प्रकार दो खंडों और तीन भागों यानी Dashansh के मेल को इस प्रकार लिखा जाएगा।
सारणी, इकाई, Dashansh, एक एक बटा दस, दो, तीन। इसे हम दो बिंदु तीन भी लिख सकते हैं और जो दो Dashamlav तीन पढ़ा जाएगा। आइए एक अन्य उदाहरण लें जहाँ एक से अधिक इकाइयाँ हैं। प्रत्येक मीनार दस इकाइयों को दर्शाती है। अतः यहाँ दर्शाई गई संख्या इस प्रकार है। दहाई इकाई Dashansh, दस, एक एक बटा दस, दो, तीन, पाँच। अतः बीस जमा तीन जमा पाँच बटा दस बराबर तेईस Dashamlav पाँच। इसे हम तेईस Dashamlav पाँच पढ़ेंगे। पृष्ठ एक सौ उनासी। प्रयास कीजिए। एक, क्या आप निम्न को Dashamlav रूप में लिख सकते हैं? सारणी चार स्तंभ, सैकड़ा दहाई इकाई Dashansh, यानी सौ दस एक एक बटा दस, पाँच तीन आठ एक, दो सात तीन चार, तीन पाँच चार छह। दो, रवि और राजू की पेंसिलों की लंबाइयों को Dashamlav का प्रयोग कर सेंटीमीटर में लिखें। तीन, प्रश्न एक के समरूप तीन अन्य उदाहरण बनाएँ और उन्हें हल करें। संख्या रेखा पर निरूपण। हमने भिन्नों को संख्या रेखा पर निरूपित किया। आइए अब दशमलवों को भी संख्या रेखा पर निरूपित करना सीखें। आइए शून्य Dashamlav छह को संख्या रेखा पर निरूपित करें। हम जानते हैं कि शून्य Dashamlav छह शून्य से बड़ा है, लेकिन एक से कम। इसमें छह Dashansh हैं। संख्या रेखा पर शून्य और एक के बीच की Lambai को दस बराबर भागों में विभाजित कीजिए और उनमें से छह भाग कीजिए, जैसा कि नीचे दिखाया गया है। शून्य और एक के बीच पाँच संख्याएँ लिखो और उन्हें संख्या रेखा पर दर्शाओ। क्या अब आप दो Dashamlav तीन को संख्या रेखा पर दर्शा सकते हैं? जांचिए कि दो Dashamlav तीन में कितनी इकाइयाँ हैं और कितने Dashansh हैं। संख्या रेखा पर यह कहाँ स्थित होगी? एक Dashamlav चार को संख्या रेखा पर दर्शाओ। उदाहरण एक, निम्न संख्याओं को स्थानीय मान सारणी में लिखिए। ए बीस Dashamlav पाँच, बी चार Dashamlav दो। हल, स्थानीय मान सारणी बनाकर संख्या के प्रत्येक अंक को उचित स्थानीय मान देकर उसमें निम्न प्रकार से लिखें। दहाई दस, इकाई एक, Dashansh एक बटा दस, बीस Dashamlav पाँच, दो, शून्य, पाँच, चार Dashamlav दो, शून्य, चार, दो, पृष्ठ 180। उदाहरण दो, निम्न में से प्रत्येक को Dashamlav रूप में लिखिए। ए दो इकाइयाँ और पाँच Dashansh, बी तीस और एक Dashansh. हल ए दो इकाइयाँ और पाँच Dashansh बराबर दो जमा पाँच बटा दस बराबर दो Dashamlav पाँच। बी तीस और एक Dashansh बराबर तीस जमा एक बटा दस बराबर तीस Dashamlav एक। उदाहरण तीन, प्रत्येक को Dashamlav रूप में लिखिए। ए तीस जमा छह जमा दो बटा दस, बी छह सौ जमा दो जमा आठ बटा दस। हल ए तीस जमा छह जमा दो बटा दस। ज्ञात करें कि इस संख्या में कितनी दहाइयाँ, कितनी इकाइयाँ और कितने Dashansh हैं। इसमें तीन दहाइयाँ, छह इकाइयाँ और दो Dashansh हैं, अतः Dashamlav रूप छत्तीस Dashamlav दो होगा। बी छह सौ जमा दो जमा आठ बटा दस। ध्यान से देखने पर पता चलता है कि इस संख्या में छह सैकड़ा, कोई दहाई अंक नहीं, दो इकाइयाँ और आठ Dashansh हैं, अतः Dashamlav रूप छह सौ दो Dashamlav आठ होगा। भिन्न Dashamlav रूप में हम देख चुके हैं कि एक भिन्न जिसका हर दस हो को किस प्रकार Dashamlav रूप में लिखा जा सकता है। आइए निम्न को Dashamlav रूप में लिखने का प्रयास करें। ए बाईस बटा दस, बी एक बटा दो। ए हम जानते हैं ग्यारह बटा पाँच बराबर बाईस बटा दस बराबर बीस जमा दो बटा दस बराबर बीस बटा दस जमा दो बटा दस बराबर दो जमा दो बटा दस बराबर दो Dashamlav दो। अतः ग्यारह बटा पाँच बराबर दो Dashamlav दो Dashamlav रूप में। पृष्ठ एक सौ इक्यासी। बी एक बटा दो में हर दो है। Dashamlav रूप में लिखने के लिए हर का दस होना आवश्यक है। तुल्य भिन्न में बदलना हम पहले सीख चुके हैं। अतः एक बटा दो बराबर एक गुणा पाँच बटा दो गुणा पाँच बराबर पाँच गुणा दस बराबर शून्य Dashamlav पाँच। इस प्रकार एक बटा दो का Dashamlav रूप शून्य Dashamlav पाँच है। प्रयास कीजिए। तीन बटा दो, चार बटा पाँच, आठ बटा पाँच को Dashamlav रूप में लिखिए।
Dashamlav भिन्न रूप में। अब तक हमने सीखा है कि किस प्रकार भिन्न जिनका हर 10, 2 या 5 हो को किस प्रकार Dashamlav रूप में लिख सकते हैं। क्या हम एक Dashamlav दो को भिन्न संख्या के रूप में लिख सकते हैं? आइए देखें। एक Dashamlav दो बराबर एक जमा दो बटा दस बराबर दस बटा दस जमा दो बटा दस बराबर बारह बटा दस। प्रश्नावली आठ Dashamlav एक। एक, निम्न के लिए दी गई सारणी में संख्याएँ लिखिए। ए, दहाई इकाई Dashansh, बी सैकड़ा दहाई Dashansh. पृष्ठ एक सौ बयासी। सारणी स्तंभ सैकड़ा दहाई इकाई Dashansh यानी सौ दस एक एक बटा दस। दो, निम्न Dashamlav संख्याओं को स्थानीय मान सारणी में लिखिए। ए उन्नीस Dashamlav चार, बी शून्य Dashamlav तीन, सी दस Dashamlav छह, डी दो सौ पाँच Dashamlav नौ। तीन, निम्न में से प्रत्येक को Dashamlav रूप में लिखिए। ए सात Dashansh, बी दो दहाई नौ Dashansh, सी चौदह Dashamlav छह, डी एक सौ और दो इकाई, ई छह सौ Dashamlav आठ। चार, निम्न को Dashamlav रूप में व्यक्त कीजिए। ए पाँच बटा दस, बी तीन जमा सात बटा दस, सी दो सौ जमा साठ जमा पाँच जमा एक बटा दस, डी सत्तर जमा आठ बटा दस, ई अट्ठासी बटा दस, एफ चार दो बटा दस, जी तीन बटा दो, एच दो बटा पाँच, आई बारह बटा पाँच, जे तीन तीन बटा पाँच, के चार एक बटा दो। पाँच, निम्न Dashamlav संख्याओं को भिन्न के रूप में लिखकर न्यूनतम यानी सरलतम रूप में बदलिए। ए शून्य Dashamlav छह, बी दो Dashamlav पाँच, सी एक Dashamlav शून्य, डी तीन Dashamlav आठ, ई तेरह Dashamlav सात, एफ इक्कीस Dashamlav दो, जी छह Dashamlav चार। छह, सेंटीमीटर का प्रयोग कर निम्न को Dashamlav रूप में बदलिए। ए दो मिलीमीटर, बी तीस मिलीमीटर, सी एक सौ सोलह मिलीमीटर, डी चार सेंटीमीटर दो मिलीमीटर, ई ग्यारह सेंटीमीटर बावन मिलीमीटर, एफ तिरासी मिलीमीटर।
सात। संख्या रेखा पर किन दो पूर्ण संख्याओं के बीच निम्न संख्याएँ स्थित हैं? इनमें से कौन सी पूर्ण संख्या दी हुई Dashamlav संख्या के अधिक निकट है? ए शून्य Dashamlav आठ, बी पाँच Dashamlav एक, सी दो Dashamlav छह, डी छह Dashamlav चार, ई नौ Dashamlav शून्य, एफ चार Dashamlav नौ। आठ। निम्न को संख्या रेखा पर दर्शाओ। ए शून्य Dashamlav दो, बी एक Dashamlav नौ, सी एक Dashamlav एक, डी दो Dashamlav पाँच। पृष्ठ एक सौ तिरासी। नौ। दी हुई संख्या रेखा पर स्थित ए बी सी डी बिंदुओं के लिए Dashamlav संख्या लिखिए। दस। ए रमेश की कॉपी की Lambai 9 सेंटीमीटर 5 मिलीमीटर है। सेंटीमीटर में इसकी Lambai क्या होगी? बी चने के एक छोटे पौधे की Lambai पैंसठ मिलीमीटर है। इसकी Lambai सेंटीमीटर में व्यक्त कीजिए। अभी आप सुन रहे थे Kaksha-6 की गणित की ध्वनि पाठ्य पुस्तक। वाचन स्वर गौरव मारवा। निर्माण सहयोग सौम्या मलिक। निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.